StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Good morning everyone. UPSC prelims 2024 काफ़ी नज़दीक आता जा रहा है और इस एग्जाम को UPSC का आयरन गेट भी माना जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस एग्जाम को भेदा नहीं जा सकता, इसको क्लियर नहीं किया जा सकता। बहुत से लोग क्लियर करते हैं यार, approximately ten to thirteen thousand every year. वो इसको क्रैक करते हैं, मेंस लिखते हैं और फिर मेंस को क्रैक करके भी इंटरव्यू तक पहुंचते हैं और then they get selected in the final merit list. तो स्टार्टिंग तो देखो प्री से होती है। अब इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए there are three essential things और इसके ऊपर हर किसी को I think काम करना चाहिए। नंबर वन चीज है कि आपने अपनी पूरी की पूरी तैयारी जो पिछले आठ, दस या बारह महीनों में आपने कर रखी है, बहुत ही टाइम बाउंड तरीके से और टारगेटेड अप्रोच के साथ उसे रिवाइज करना है और यहाँ पर Prelims की अप्रोच को, Prelims की डिमांड को सर्वोपरि रखना है। ऐसा नहीं करना कि आप पेज वन के पहले अक्षर से लेके किसी भी किताब के लास्ट पेज के लास्ट अक्षर तक हर चीज को रटने की कोशिश कर रहे हैं। ये अप्रोच बहुत घातक साबित हो सकती है, टाइम कंज्यूमिंग भी होती है। आपको जिन चीजों पर सवाल बन सकता है, जो कॉन्सेप्ट्स हैं, राइट, और जो ट्रिवियल फैक्ट्स कुछ हैं जिसके ऊपर पहले भी UPSC सवाल पूछ सकती है, उसके ऊपर आपको फोकस करना ज्यादा जरूरी है। नंबर टू चीज है, आप अपनी कॉमन सेंस को डेवलप करें। अब कॉमन सेंस तो देखो यार, it is not common in common people, right, but इसको डेवलप करना जरूरी है क्योंकि Prelims का एग्जाम आप किसी भी साल का उठाकर देख लें, वहां पर देखो दो सौ में से दो सौ नंबर तो आते नहीं है। पिछले कुछ सालों में तो सौ नंबर से भी कम जा रही है बात, नाइंटी से भी नीचे जा रही है कट ऑफ। तो ये बेसिकली बताती है कि सारे के सारे सवाल सॉल्व करने वाले नहीं होते, बहुत लिमिटेड क्वेश्चंस होते हैं जिनको आप श्योर शॉट तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। बाकी क्वेश्चंस में what you have to do, you have to basically apply your common sense to reach the correct answer. Common sense को डेवलप करने के लिए ही आप पूरे सिलेबस को टाइम बाउंड और टारगेटेड तरीके से रिवाइज कर रहे हैं। और दूसरी अप्रोच कॉमन सेंस को डेवलप करने की होती है practising as much MCQs as possible before going to prelims exam. Daily basis पे अप्रॉक्सीमेटली पच्चीस से पचास एमसीक्यूज भी अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उससे क्या होता है कि आपका थॉट प्रोसेस डेवलप होता है। No one is going to ask you कि कितने साल या आप तैयारी कर चुके हैं या कितने घंटे आप डेली देते थे, कितनी किताबें आपने पढ़ी, आपको आपके आंसर सॉल्विंग कैपेबिलिटी पर जज किया जाता है। तो ये जो डेली बेसिस पे आप जब एमसीक्यू सॉल्व करते हैं तो एक तरीके से मसल मेमोरी, जो मेमोरीज की मेमोरी की मसल होती है वो डेवलप होती है। वहां पर क्या होता है कि ए बी सी डी में से या वन टू थ्री फोर स्टेटमेंट्स में से आपको पता है कि चलो वन मुझे हंड्रेड परसेंट पता है कि ये तो गलत है, टू मुझे हंड्रेड परसेंट पता है कि ये तो सही है, आंसर रीच करना है। आपको हंड्रेड परसेंट नहीं पता था लेकिन आपने मार्क किया। क्या थॉट प्रोसेस था कि आपने ए बी सी डी में से डी बी या ए को कंसिडर ना करके सी को ही मार्क किया। डेली बेसिस पे जब क्वेश्चंस आप करते हो, उसके सोल्यूशन पढ़ते हो, उसकी डिस्कशन अटेंड करते हो, तो ये क्लैरिटी भी आपको मिलती है, राइट। एंड रेगुलर प्रैक्टिस से ये आंसर सॉल्विंग कैपेबिलिटी ही है जो अल्टीमेटली आपको एग्जाम में क्लियर करवाएगी, ठीक है। और इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आप फोकस करना ताकि ये सारी चीजें आप अचीव कर सकें, राइट। इसी के साथ साथ देखो यार, इन्फॉर्मेशन बहुत सी होती है और उसको याद करना भी कई बार चैलेंज हो जाता है।
अगर मैं एग्जाम्पल दूं तो हमारा भी recently global partnership on artificial intelligence का समिट हुआ था। इस पे I am very much expecting कि एक सवाल तो देखो बनता ही है, एआई काफी ज्यादा न्यूज में एक क्वेश्चन इस पे बन सकता है। अब इसके फाउंडिंग मेंबर्स पर सवाल बन सकता है। फाउंडिंग मेंबर्स कितने थे? 15 थे, राइट, इंक्लूडिंग यूरोपियन यूनियन, और 2020 में ये बना। अब 15 मेंबर्स को याद रखना कई बार चैलेंजिंग हो जाता है और क्योंकि ये न्यूज़ में बहुत था इसलिए पूछा जा सकता है कि कौन सी कंट्री मेंबर था या नहीं था of GPAI summit, founding member था या नहीं था। तो ऐसे में ना कुछ निमोनिक्स वगैरह भी यूज करने पड़ते हैं जिससे कि आप कुछ ट्रिवियल फैक्ट्स कि जिनको यार रटना ही पड़ेगा, लेकिन रट्टे को थोड़ा आसान करने के लिए ऐसी चीजें ट्रिक्स यूज करनी पड़ेंगी। फॉर एग्जाम्पल कि आप एक निमोनिक ये यूज कर सकते हैं कि जीसस क्राइस्ट अंकित इतना धीरे गाता है अपनी गर्लफ्रेंड और मेरे लिए, जो कि कहां पर बैठे हैं, इंडिया में, यूएस, यूके और यूरोप में, ठीक है। तो यहां पर Jesus Christ Ankit sing slowly for me and his girlfriends in India, US, UK and Europe, right. तो यहां पर जो 15 फाउंडिंग मेंबर्स हैं उनके नाम आप याद रख सकते हैं। तो जीसस क्राइस्ट ये जो जे सी है ये बन गया जापान, कनाडा। अंकित का ए क्या बन गया, ए बन गया Australia, N New Zealand, K Korea, I T जो है वो इटली बन गया, सिंह बन गया सिंगापुर, स्लोली का स्लो बन गया स्लोवीनिया, मी ये बन गया मेक्सिको, जो गर्लफ्रेंड्स हैं उसका जी और एफ बन गया जर्मनी एंड फ्रांस, और India, US, UK and Europe, ये तो आपको आता ही होगा, ठीक है, ये आप याद कर सकते हैं। सो बेसिकली ऐसी टेक्निक्स और ये अप्रोच जिससे कि Prelims आप क्लियर कर सकते हैं, this is a very essential and crucial part of our success in prelims program. StudyIQ ने Prelims की बहुत सॉलिड तैयारी के लिए इस कोर्स को लॉन्च किया है। इसकी क्लासेस 18 दिसंबर से स्टार्ट हो रही हैं एंड शाम 5 बजे का टाइम है। 5 से 8 बजे तक हम रिगरस प्रैक्टिस और रिगरस रिवीजन करेंगे for all the things that are necessary for prelims. As you can see in the time table, आज बेसिकली ओरिएंटेशन रहेगी। 19th से हमने मॉडर्न इंडिया स्टार्ट कर देना है, so 19th to 27th will do modern India, right. उसके बाद सब्सिक्वेंट सब्जेक्ट्स आपके चलेंगे जैसे polity, economy, so on. Mapping के लिए आपकी स्पेशल क्लासेस रहेंगी जहां पर प्लेसेस एंड न्यूज को लिंक करते हुए हम इंपॉर्टेंट जगह और उनकी सिग्निफिकेंस को अंडरस्टैंड करेंगे। इकोनॉमिक सर्वे और यूनियन बजट, इसके लिए डेडिकेटेड क्लासेस रहेंगी। एग्रीकल्चर को हमने एक सेपरेट टॉपिक रखा है क्योंकि इकोनॉमी अपने आप में बहुत वास्ट है और टेक्निकल है, तो एग्रीकल्चर को इससे सेपरेट रख के इस सेक्शन के ऊपर भी हमारा पूरा एम्फेसिस रहेगा। ऑल इन ऑल 9th मार्च 2024 तक आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा फॉर Prelims. टेस्ट भी आपको होंगे डेली बेसिस पे, हर क्लास के बाद टेस्ट होगा, 50 एमसीक्यूज का सेक्शनल टेस्ट और फुल लेंथ टेस्ट भी इसमें मौजूद हैं, प्लस सीसैट की क्लासेस भी मौजूद हैं जिससे सीसैट पर आप सॉलिड ग्रिप इंश्योर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स आपको काफी कुछ इसमें मिल रहा है along with booklets and crux PDFs and many other things. तो इसमें एनरोल करने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपके पास एक लिंक है। बेसिकली उस लिंक को अगर आप क्लिक करोगे तो what is going to happen that you are going to be redirected to StudyIQ app अगर आप मोबाइल पे खोल रहे हो या फिर वेबसाइट, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं दिखाऊं तो let us open this live batches. Live batches में let us सी हमारा SIP evening batch 2, ठीक है, this is SIP evening batch 2। यहाँ पर हम प्रेस करते हैं और इधर बाय नाउ पर हम क्लिक करते हैं एंड सी 10,000 का अदरवाइज एक कोर्स है, but you can always apply a promo code to get the maximum possible discount on anything that you want to purchase from StudyIQ. Books पर भी ये discount कोड चलेगा, कोर्सेज पर भी चलेगा और ये discount कोड है CSLIVE, CSLIVE code आपने लगाया, ठीक है, इसको अप्लाई किया एंड इमीडिएटली आपको 2500 रुपीज़ का ऑफ मिल गया, ठीक है। So this is the code and this is the discount that you can basically avail. So description पे क्लिक करके इसमें टाइमली एनरोल कर लो and as you can see from the time table itself that we are going to be covering many topics in a day, right. तो टाइमली एनरोल करना will be the key, जिससे कि आप क्लास में बने रहें प्रॉपरली, राइट, अटेंटिवली सुनते रहें। अगर डिले करोगे तो प्रॉब्लम आएगी, you will start feeling out of place, वो नहीं होना चाहिए। तो डे वन से इसकी क्लासेस अटेंड करना बहुत ज़रूरी है। Do enrol timely and we will see you soon in the classes. All the best friends, thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।